दिल्ली के JNU कॉलेज में छात्र छात्राओं पर हुए हमले को लेकर के मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने कहा कि JNU के छात्र छात्राओं पर हमला करने वाले कोई नकाबपोश बदमाश नहीं थे, यह AVBP के गुंडे थे। अगर इन गुंडों पर कोई कार्रवाई नहीं की गई तो यह गृह मंत्री अमित शाह का सुनियोजित षड्यंत्र माना जाएगा। ऐसे में उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए। वहीं कैलाश विजयवर्गीय के आग लगाने वाले बयान पर उन्होंने कहा कि कैलाश विजयवर्गीय इंदौर में आग लगाना चाहते थे और उनका बेटा कर्मचारियों को बल्ले से पीटता है, उनके बारे में हम क्या कहें। आपको बता दें कि यह बयान दिग्विजय सिंह ने निवाड़ी के ओरछा में भगवान राम राजा सरकार के दर्शन करने के दौरान दिया।
बंद करो मोबाइल।
नकाबपोश अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के गुंडे थे, ये बात समझ लीजिए। और ये बात मैं आपसे कह देता हूँ कि ये अगर इन गुंडों के खिलाफ दिल्ली पुलिस ने कार्रवाई नहीं की और दिल्ली पुलिस पूरी तरीके से भारत के गृह मंत्री अमित शाह के नियंत्रण में है, मार्गदर्शन में है, अगर कार्रवाई नहीं की गई, की गई तो यही माना जाएगा पूरे देश में और विश्व में कि ये पूरा सुनियोजित षड्यंत्र था JNU के छात्रों के छात्राओं के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी और गृह मंत्री का षड्यंत्र था। इसलिए यदि कार्रवाई नहीं होती तो ये माना जाएगा कि उन्होंने करवाया है और उस, अगर ऐसा है तो उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए।